प्रत्येक गृहिणी को माँ अन्नपूर्णा का आशीर्वाद लेना चाहिए। जब वो ब्याह कर आती है घर में, तब उससे रसोई में सबसे पहले खीर बनवाई जाती है। आपने देखा होगा नई बहू से सबसे पहले खीर बनवाई जाएगी। क्यों? ताकि उसे उस खीर का भोग जब वो भगवान को लगाएगी तो घर की रसोई में जो अन्नपूर्णा रहती हैं वो उसको आशीर्वाद देंगी। इसीलिए पहली पहली रसोई जब भी बहू बनाएगी तो वो खीर बनाएगी, ताकि अन्नपूर्णा मैया का उसको आशीर्वाद मिले। कहते हैं अन्नपूर्णा मैया का आशीर्वाद मिले उसके लिए दो तीन काम जरूर करो। एक, सुबह बिना झाड़ू लगाए रसोई में कुछ बनाना खाना नहीं चाहिए। झाड़ू सबसे पहले सुबह रसोई में झाड़ू पोछा करो, बाद में कुछ चाय पानी बनाना करना करो। बिना झाड़ू पोछा के रसोई में चाय बना ली, पानी गर्म कर लिया, सुबह सुबह रसोई का मुहूर्त मत करो। दूसरा, कई बार माताएं झाड़ू लगाती हैं तो स्लैब के ऊपर से भी झाड़ू लगा लेती हैं। कभी भी स्लैब के ऊपर से झाड़ू नहीं लगानी चाहिए। स्लैब को आपको कपड़े से ही पोंछना चाहिए। स्लैब के ऊपर से झाड़ू छुआना ये अपराध है, ये एक तरह से अपशगुन है। झाड़ू कभी सोने वाले बिस्तर पर भी नहीं लगानी चाहिए। कई लोग तो बिस्तर झाड़ने के लिए झाड़ू से झाड़ देते हैं कि झाड़ू लगा रहे हैं, बिस्तर भी झाड़ू से झाड़ देते हैं। जिस घर में बिस्तर झाड़ू से झाड़ा जाता है उसमें अकाल मृत्यु होती है, ध्यान रखना चाहिए। दूसरा, सांझ को भोजन करते समय चाहे आप कितने भी लेट हो गए हैं, पर झूठे बर्तन सिंक में छोड़ना नहीं चाहिए। मान, मान लो कि आपके मांजने की बस की नहीं है तो कम से कम उन्हें धोकर स्लैब के ऊपर रख दीजिए, पर झूठे बर्तनों से भरी हुई सिंक रात में छोड़कर नहीं सोना चाहिए। जब भोर हो और आप स्नान करके आएं और रसोई का आरंभ करें, तब कपूर का दिया रसोई के अग्निकोण में जरूर जलाना चाहिए। इससे धन धान्य की बरकत होती है। रात्रि में कम से कम एक लोटा पानी अलग से रसोई में भर के रख देना चाहिए और सुबह उसे घर की देहली पे होते हुए बाहर की ओर फेंक देना चाहिए। इससे घर में धन धान्य का आगमन होता है।
माताएं बहुत सारी चीजें ऐसी करती थीं जो विज्ञान से परे हैं, लेकिन माताओं के किए से विधाता को भी कई बार वो करना पड़ता था जो किसी के सम। गूगल कह रहा है कि बारिश होगी, गूगल कह रहा है बारिश होगी, इसका मतलब बारिश का मौसम बन रहा है। लेकिन मैयाएं क्या करेंगी, बोले तू झट से छत पे जाके उल्टा तय कर, मैं देखूं कैसे होगी। और वो रोक देती हैं, और वो रोक देती हैं। माताओं में कई चीजें बुढ़िया पुराण के रूप में कही जाती हैं, लेकिन कहने को वो बुढ़िया पुराण है, पर वो होता बड़ा सच्चा है। दवाई करा करा के देख ली, नहीं ठीक हो रहा, मैयाएं कुछ अपनी मुट्ठी में लेकर आएगी, आकर पांच सात बार घुमाएगी, पता नहीं क्या क्या भुरभुराएगी, और जो काम दवाइयों से नहीं हुआ वो उसके घुमाने भर से हो जाएगा। कुछ चीजें शुभ हैं और कुछ चीजें अशुभ हैं।